Youth Tube Radio में आपका स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ।
मेरा नाम निर्मला केरकेट्टा है। मैं झारखंड के Chatra ज़िले की रहने वाली हूँ। मेरा गांव संगरी में पड़ता है। हमारे Chatra ज़िला में बहुत ज़्यादा महुआ के पेड़ हैं, जो कि ग्रामीणों के लिए जीविकोपार्जन का एक बहुत बड़ा स्रोत है। अभी मैं आप सबों को महुआ के उपयोगिता के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ। महुआ का पेड़ बहुत बड़ा एवं झबरीला होता है। महुआ एक छायादार पेड़ है एवं शुद्ध ऑक्सीजन देने वाला पेड़ है। इसके कई महत्वपूर्ण गुण हैं। सबसे पहले मैं महुआ पेड़ के गुणों के बारे में आपको जानकारी देना चाहती हूँ। महुआ का पत्ता, फल, फूल, लकड़ी एवं उसके छाल बहुत ही उपयोगी हैं। महुआ के पत्ते के बारे में सबसे पहले मैं जानकारी देती हूँ। महुआ का पत्ता जानवरों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जानवरों में कब्ज जैसी बीमारी, पतला पैखाना का दूर करता है। महुआ का पत्ता कोई भी जानवर खाने से उसमें पेट का जो बीमारी होता है उसे दूर करता है। अभी हम महुआ के फूल के बारे में जाते हैं। महुआ का फूल बसंत ऋतु में मिलता है। यह एक शुद्ध पौष्टिक तत्व है। इसमें कई गुणकारी गुण हैं जो कि इसके खाने से शरीर को बहुत ही फायदा मिलता है। महुआ का फूल को खाने से शरीर में खून बनता है, शरीर में ताकत आता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, रोगों से लड़ने की ताकत मिलती है। महुआ का फूल, इसको खाने की विधि, महुआ का फूल को सुखाकर उसे पाउडर बनाकर घी के साथ खाने से आँखों की रोशनी मिलती है। नसों में जो कमजोरी होती है, रक्त संचार सर्कुलर करती है। दूध में उबालकर महुआ के फूल को रोज दिन खाने से हाइपरटेंशन दूर होता है। गठिया, सिर दर्द, बवासीर, प्रोटीन जैसी बीमारियां दूर होती है। महुआ की दतवन, महुआ के दतवन पायरिया जैसे बीमारी को दूर करता है। दांत में सूजन एवं बदबू आना, खून बहना इसे दूर करता है। महुआ का दतवन बहुत ही गुणकारी है। महुआ का महुआ का दूध सफेद रंग का होता है। उसको डाली तोड़ने पर उसमें सफेद सफेद दूध निकलता है। वह दूध बहुत महत्वपूर्ण है। महुआ का दूध जले कटे और घाव में लगाने से उसको बहुत जल्दी ठीक करता है। महुआ का जो दूध होता है, वह है कि खून को बहने से रोकता है, घाव को बढ़ने से रोकता है और उसमें कीटनाशक कीटाणु जो होते हैं उस कीटाणु को नष्ट करता है और बीमारी को रोकता है। धन्यवाद।